नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चानल में मैं हुआ की वही अंजली मिल नहीं पाती तो क्या हुआ? बहुबत तो तुमसे फिर भी वही साब करती हूँ जी हापने सही सुरह हम आज की डिली राशीफल की बात कह रहे है आज की दिन जिनका birthday है या फिर marriage anniversary है उनको मीली और से ठेर सारी good wishes और बहुत सारी शुबकाम नाए हो तो चलिए शुरू करते हैं दुनिया का सबसे अच्छा कहना है परिश्रम और सबसे अच्छा जीवन साती है आत्मविश्वास लोगों की निंदा से परिश्यान होकर अपना रास्ता ना बदलना क्योंकि सफलता शर्म से नहीं सहस से मिलती है सलाह के सौ शब्दों से जादा अनभव की एक ठोकर इनसान को बहुत मचबूत बनाती है हर इनसान में कोई न कोई प्रतिबा जरूर होती है लेकिन लोग अक्सरी से दूसरे जैसा बनने में नश्ट कर देते है अपनी मंजिल का रास्ता दूसरों से पूछोगे तो भटक जाओगे क्योंकि आपके मंजिल की एहमियत जितनी आप जानते हो तनी और कोई नहीं जानता जो बुरा लगे उसे त्याग दो फिर चाहे वो विचार हो करम हो या मनुश्य जिन्दगी में हम कुछ नया इसलिए भी नहीं कर बाते क्योंकि हमें लगता है कि दूसरे नहीं कर पा रहें तो हम कैसे कर सकते हैं यह सोच आपकी बिल्कुल गलत है क्योंकि आप सब कर सकते हैं तोटने का मतलब खत्म होना नहीं होता कभी-कभी टोटे से जिंदगी की नई शिरुवात होती है मुश्किल वक्त का सबसे बड़ा सहरा है उम्मीद जो एक प्यारे से मुस्कान देकर कानों में धीर इसे कहती है कि सब अच्छा होगा बीज जो है वो बिनावास के बढ़ता है लेकिन एक पेड़ भारी शोर के साथ किरता है विनाश शोर करता है लेकिन बढ़ने वाला मौन रहता है ये मौन की शक्ती है पूरी दुनिया जीत कर भी अगर माबाप का दिल ना जीता तो वो हार की समान है इंसान को कभी अपने वक्त पर घमंड नहीं करना चाहिए जिन्दिगी है साहे छोड़ कर चली जाएगी मेज पर होगी तस्वीर कुरसी खाली रह जाएगी जिन्दिगी वो हिसाब है जिजे पीछे जाकर सही नहीं किया जा सकता इसलिए आज में ही सुधार करें और पुरानी बातों को अनभव की तरह इस्तमाल करें सबसे पहले में आपको बता दू कि अजाब के लिए शुब रंग रहेगा आज का गुलाबी यानि की पिंक और लखी नमबर हैने वाला है आज आज आपके लिए आठ आज का दिन बिना किसी बात से विचलित हुए अपने कारियर की रहा पर आगे बढ़ने का है आप अपने हिताशियों और दुश्मनों में असाने से फरक कर पाएंगे कि कौन आपके साथ है और कौन आपका दुश्मन है अपने मन की वाज सुनिये और अपनी प्लानिंग्स के अनुसार ही आगे बढ़ने की कोशिश कीज़ेगा अपनी सोच पर आज आज आपको काबू रखना होगा कई तरह के विचार आपके मन में आ सकते हैं विचारों की उथल पुदल से आपको बस नीन की कमी रहेगी और टेंशन रहेगी इसलिए विचारों को काबू रखना होगा परिसित्यों का समय की साथ आपको सलुशन मिलता चला जाएगा जितना उसके लिए परिशान होंगे उतना ही आप अपने लिए बाधाएं उत्मन कर सकते हैं साथ में आज जो है महत्वकांक्षी लोगों के लिए अनकूलता रह सकते हैं आज बच्चे भी बहुत ज़्यादा जित कर सकते हैं दिन जो है आज का दूसरों की मदद करने का रहेगा सहयोग करिए आप दूसरों की चीज़ों में जिसे कि आपको भी आत्मी खुशी मिलतेगी और उन्हें भी हल्प मिल जाएगी किसी शुब चिंतक का अशिरवाद या शुब कामनाय आपको वरदान की तरह परतीत होगा आज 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 आप की राशे के लोग जो है बाचित में निपुन होते हैं लेकिन आज किसी से बाचित करते समय सावधान भी रहना होगा क्योंकि आप अपनी कोई important scheme किसी के सामने आप कहीं सारवजनिक न कर दे याने कि खुलासा न कर दे अपनी secrets को तो आपके उपर कोई चोरियां, जूठा, इलजाम भी आज के दिन लग सकता है ऐसे जिदारे कहते हैं पर याद रिखेगा कि आज के दिन अपनी plannings अगर आप गुपतर रखेंगे और किसी को नहीं बताएंगे तो ही आपको काफी हद तक फायदा मिल पाएगा अपने साथे को लेकर आज संभल कर चलने का दिन हो सकता है उन्हीं आपके आज पास रहना पसंद है लेकिन आज थोड़ा आपको भी साफधानी बरतनी होगी अपने जरूरी काम खतम करने के बाद ही दोसों के साफ समय गुजारेगा वना आपका बहुत सारा जो काम है पैंटिंग रह सकता है और हाँ आप जो है काम अठक भी सकता है कहीं पर आफस भी सकते हैं नकिने मुर्जा को साफ करने के लिए बिना चाबी की ताले को फैंक दीजेगा जने कि अगर आपके पास कोई ऐसा ताला है जिसकी चाबी नहीं है तो उसको आप बाहर फैंक दीजे सादे साद में अगर आपके आसपास कोई ठूटी हुई चीज है या रुकी हुई घड़ी है तो उनको भी बाहर फैंक आपके लिए बैचे रहेगा अज आपके भी नमर्दा की वज़े से रिष्टेदारियों, समंधियों और समाज में मान समान बना रहेगा आज भी आप किसी भी मुश्किल कारे को सोच समझकर और शानते पूरवक तरीके से निफटाने के समर्थ रहेंगे अध्यात्मिक और धरम करेके शेत्र में आपका काफी ज़ादा जुकाव रह सकता है किसे के घर में फंक्शन हो सकता है धारमी वगएरा तो आप उसमें अपने आपको जो है बहुत इच्छा फिल करवा सकते हैं आपको मन की शान्ती मिलेगी किसे निजदेगी व्यक्ति से अचानक किसी मुद्दे पर बहस हो सकती है जिसकी वज़े से आपकी मान हानी हो सकती है बैठे बिठाय किसी मुसीबत में पढ़ सकते हैं इसलिए किसी के साथ बहस मत कीजेगा आगे बढ़ते और बात करते हैं आज की बिजनस और करेर की तो कहता है कि विवसाई कारूबे बहुत ही ज़्यादा चोकना रहने की जरूरत है आपको अद आपके थोड़े से असावधानी या गलती का बहुत ही ज़्यादा खामियाज भूगतना पढ़ सकता है लोग आपकी विनमरता का गलत फाइदा भी उठा सकते हैं आपको सही योगियों से भरपूर भरोसा और साथ मिलने की योग है आपका कारिस्थल पर जो दिन है बहुत ही बहतरीन और शांती बुर्वक तरीके से गुजर सकता है कमेशन से रिलेटिट कारों में थोड़ी साफधानी रखनी होगी नहीं तो नुकसान के सितियां पैदा हो सकती है जमीन जायदार से रिलेटिट बिजनस में कोई बड़े डेल होने की संभावना बन रही है इसलिए उस पर आपको पूरा फोकस करना पड़ेगा आज करेर के लिहाज से दिन थोड़ा मुश्कीलों भरा भी कहीं लोगों के लिए हो सकता है जो लोग नौकरी करते हैं या फिर जो लोग सोनी चान्दी का विपार करते हैं उनके लिए थोड़ा आज दिक्कत वाला समय हो सकता है चारी साथ में आज लकडी की विपारियों को और जो लोकसरकारी काम करते हैं उनको बहुत ही ज़ादा हो सकता है तो ये बात की हमने करीर और बिजनस की और अब बात करने वाले हैं आज के हम लव लाइफ की बारे में तो आज विवास से रिलेटीड समंदों में किसी प्रकार का खुलासा होने से दामपत्त जीवन पर प्रभाव पर सकता है इसलिए ऐसे समंदों से दूर है कर अपनी गरहस्ती पर ज़्यादा फोकस कीजिए किसी और किसा अजाय समंद ना बनाए वहीं आज जीवन साथ या प्रेमी का साथ किसी बात को लेकर तनाम भी हो सकता है इसका कोई फेरीजन हो सकता है बस आपको जो है अपने आपको जो है पॉजिटिविधी तरीकी से पेशाना होगा हजाब का साथी चाहता है कि आप उन्हें जो है अधिक समय दे अधिक प्यार दे इसके लिए परियाश जरूर कीजेगा उनके साथ जादा से जादा टाइम स्पेंट करना आपके और उनके लिए बहुत ही जादा अच्छा रह सकता है वहीं आज घर का वातन भी वातावन खुश्टुमा बना रहेगा जीवन साथी के साथ समन्ध मदुता से गुजरेगा बच्चों के साथ अब काफी समिस्पेंट कर सकते हैं उनकी बातों को जो है आप अंदेखा मत कीजेगा कुछ उनके बात सुने और कुछ अपनी कहिए उनको भी इच्छा लगेगा आपको भी इच्छा लगेगा तो ये बात की हमने अभी लव लाइफ की और अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के हेल्थ लाइफ के बारे में तो हेल्ट कहती है कि बदरते मौसम के नेगटी प्रिभाव का आपके स्वास्ते पर बहुत ही ज़्यादा असर बढ़ सकता है इसलिए जो हेला परवाही मत कीज़ेगा सहीं में दिन चर्या रखे गरम पाने का सीवन करना आपकी हैल्थ को बहुत ज़्यादा बैटर बना सकता है मार्ट प्रेशों में जुड़ी समस्याओं से लाव मिल सकता है दर्द से राहत मिल सकती है डियाबिटीज और ब्लड प्रेशर के मरीजों को समस्यों का सामना कर पर सकता है परहेज रखेंगे और अच्छी डाइट रखेंगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली साथी में मौस्य में बुखार्ट की समस्याओं तो पैदा हो सकती है अपने बचाव के लिए खान पान में उचित परहेज और अराम फी फरमाना होगा अराम फरमाना आपके लिए बहुत ही जादा बैटर रह सकता है अब आगे बैटर बात करते हैं आज की विशी शुपाई के बारे में आज आपके लिए विशी शुपाई कहता है कि आज आपको सबसे पहले वासुदोश के लिए आपको घर में से कोई भी और टूटा समान रुका हुआ घड़ी वेकरा बाहार निकाल देनी चाहिए साग साग में अगर आज आपकेले का दान करते हैं तो आपके लिए सुखद हो सकता है आज भगवान विश्णु के पूजा करें पीले कपड़े का दान कर सकते हैं पीले रोमाल अपने पास रखें बरकत आपके हाथ में रहेगी तो दोस्तो अगर आपके वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुर भी मत भूलेगा धन्यवाद